हाँ गुड मॉर्निंग बाबू, class-10 ध्यान दो। तुम लोग नेक्स्ट फेज में मैंने तुमको बोला था कि हम लोग 3.2 और 3.3, उसमें मैंने सब सेक्शन 3 का इंट्रोडक्शन और 3.1, अ, जिसमें, अ, ये, अ, तुम्हारा, अ, ये romantic imagination and national feeling के बारे में बताया था और कैसे हमारा, अ, ये जो एज ऑफ रिवोल्यूशनरीज है हमारे, अ, रिवोल्यूशंस के जो हमारा एज था उसके बीच में कैसे बुर्बन डायनेस्टी के, अ, शासकों को हटाया गया था और ये यूनानी मोमेंट ने वहाँ पर, अ, कल्चरली उसको मतलब हेरिटेज को प्रमोट किया था। तो ये सब चीज़ें हम लोगों ने, अ, इसके बारे में, अ, देखा था। तो आज हम उसके दूसरे सेगमेंट जो है हमारे, अ, सबसेक्शन 3 का, जिसमें hunger, hardship and popular revolt के बारे में, अ, है ना देखेंगे, जिसमें, अ, तुम्हें पता होना चाहिए कि जहाँ पर, अ, शासन और कानून व्यवस्था अच्छे ढंग की नहीं होती है, व्यवस्था जो होती है, अ, स्वेच्छाचारी तरीके से मतलब, अ, या ऑटोक्रेटिकली मूव करता है हमारा, अ, तो, अ, वहाँ पर टैक्स रेवेन्यू का कलेक्शन भी काफ़ी डिस्क्रिमिनेटेड वे में होता है और, अ, लॉ भी जो होता है, कानून भी जो हमारी होती है, सबके लिए समान हमारी नहीं होती है। तो स्वाभाविक है कि ऐसे जब स्थिति पैदा होगी कि एक पार्टिकुलर क्लास को तुम जब, अ, ये प्रिविलेजेस दोगे और एक पार्टिकुलर क्लास जो होगा हमारा अगर मार्जिनलाइज होगा तो आर्थिक कठिनाइयाँ भी उठाने को प-, उठानी पड़ती है। तो इसमें तुम देखो, अ, हंगर, हार्डशिप एंड जो पॉपुलर रिवॉल्ट में ये 1830 के दशक की कहानी के बारे में जिक्र कर रहा है। यहाँ पर मैं बड़ा कर दे रहा हूँ। इस सेक्शन को तुम लोगों ने पढ़ा होगा तो तुम्हें ये जानकारी मिली होगी कि ये, अ, 19वीं सदी के जो प्र-, प्रारंभिक जो अवस्था था हमारा, फर्स्ट नाइनटीन सेंचुरी जो था, उस समय जनसंख्या में ना एक, अ, मतलब, इनोम-, इनॉर्मस इंक्रीजेज दिखा रहा है, मतलब ज़बरदस्त, अ, वृद्धि हुई थी। और इस देश में, अ, बेरोज़गारी की जो संख्या थी ज़्यादा बढ़ गई थी, नौकरी ढूँढने वाले लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा थी। और ग्रामीण क्षेत्रों में अतिरिक्त आबादी, जो, अ, ग्रामीण क्षेत्रों में जो एक्स्ट्रा, अ, इसमें दे भी रहा है कि population from the rural areas migrate on the cities, uh, to live of the over, uh, crowded slum. तो गांव में देखोगे क्या होगा कि जो अतिरिक्त भीड़ होती है, मतलब जिससे कि, अ, अनएक्सपेक्टेड पॉपुलेशन, हालांकि देखो पॉपुलेशन कोई अनएक्सपेक्टेड नहीं होता है, मैं बार-बार जब पॉपुलेशन पॉलिसी बताता हूँ उसमें मैंने बताया है ये, अ, जनसंख्या का निर्धारण एक शिक्षित माँ बाप के हाथों से हो तो ज़्यादा अच्छा होता है। तो अब गाँव में जो अतिरिक्त जो आबादी की जो बातें कह रहा है इस सेगमेंट में, तो अतिरिक्त कुछ नहीं होता है। अब अतिरिक्त क्या है कि अब वो पढ़, ना पढ़ा ना लिखा ना स्वस्थ है, मतलब इस तरीके का, ना कोई रोज़गार है ना व्यवसाय है, तो ऐसे लोग एडिशनल ही ना माने जाएँगे। तो ये क्या कह रहा है इसमें कि शहर में आ जा कर के ना भीड़ भाड़ वाली जो स्लम एरिया, गरीबों की जो बस्ती हमारी होती है, स्लम एरिया पटना में भी तुम देख सकते हो काफ़ी गंदे होते हैं और बुनियादी सुविधाएँ भी सुविधाएँ भी वहाँ पर उपलब्ध हमारी नहीं होती है, ठीक है। रहने पर मजबूर हो जाते हैं वो लोग। और ये छोटे मोटे जो कारोबार करने वाले लोग थे उनको मैनचेस्टर में जो बने हुए कपड़े, जो आयातित कपड़े थे, उससे उनका कंपटीशन बढ़ गया था और ये कंपटीशन के सामने वो टिक नहीं पा रहे थे। और छोटे छोटे कामगार जो थे ना, आंशिक रूप से छोटे जो एम एस एम ई के नाम तुम लोगों को सुना होगा, micro small and medium entrepreneurship होता है, है ना, लघु सूक्ष्म एवं मध्यम उद्योग हमारे होते हैं ऐसा। तो ये दे रहा है कि यूरोप के इन इलाकों में कुलीनीय वर्गीय लोगों का शासन था और कृषक जो थे, जो बड़े लोग थे, सामंत थे, यहाँ पर देखो ये aristocracy and enjoy power, peasant struggles, Europe were under the burden of the feudal dues, है ना, एंड द ऑब्लिगेशन. तो ये जो बड़े सामंत और जो हमारे कृषक जो लोग थे, ये किसानों के ऊपर में ज़्यादतियाँ करते थे और ये उसके शुल्कों माने टैक्सेस को ना जिम्मेदारियों के बोझ तले दबे थे। तुमको पता होगा ज़मींदारी प्रथा जो हमारे देश में भी थी, ये कितना ज़्यादा खतरनाक था, किसानों के साथ कितनी बड़ी ज़्यादतियाँ की जाती थी और आ, कहीं ना कहीं उनको एक ये क्या कहते हैं तुम्हारा ऋण चक्र बन जाता था। पीढ़ी दर पीढ़ी एक ही सामंत का ना ऋण हमारा चुकाते चलती रहती थी। ये प्राय कंटिन्यूअसली फॉर्म में हमारा जारी होता था, जो एक बहुत बड़ी आ, मतलब गंदी सच्चाई हमारे भी समाज की थी। तो ये व्यवस्था यूरोपियन कंट्री में भी देखने को मिलती है, ठीक है। तेरा खाने पीने की चीज़ों में अप्रत्याशित वृद्धि हुई, महँगाई बढ़ी है वहाँ पर, फसल खराब होने से शहर और गाँव में व्यापक गरीबी फैल गई थी वहाँ पर यूरोपियन कंट्री में। नेक्स्ट इसमें दे रहा है कि।
हाँ, इसमें दे रहा है कि खाने पीने की कमी और बेरोज़गारी से पेरिस में लोग सड़कों पर उतर आए थे, ठीक है। और इसके अवरोध में लगाए गए जो लुई फिलिप को भी भागने पर मजबूर कर दे दिया गया वहाँ पर। और नेशनल असेंबली जो थी एक रिपब्लिक का घोषणा करते हुए 21 वर्ष से ऊपर के सभी नागरिकों को, ठीक है ना, यहाँ देखो दिए हुए twenty one the granted right to work and national workshops और प्रोवाइड द एम्प्लॉयमेंट, है ना, वेयर सेटअप। ये इक्कीस वर्ष से ऊपर के सभी वयस्क मताधिकारों को ना मताधिकार का प्रदान दिया गया और काम के अधिकार की गारंटी है ना दी गई। रोजगार उपलब्ध कराने के राष्ट्रीय कारखाने स्थापित किए गए। तो देखो जब राष्ट्रीय संपत्तियों का जो हमारा राष्ट्रीयकरण होता है तब ना हम जन सामान्य के लिए भी रास्ते खुलते हैं। कंपटीशन से के माध्यम से हम कर्मचारियों की नियुक्ति करते हैं। सारा ऑफिस वगैरह जो होता है वो सामान्य सभी कर्मचारियों के लिए हमारा खुला रहता है, है ना। और देखो इसमें जो काम की गारंटी का है, मनरेगा भी हमारे भारत सरकार वही चलाती है, काम की गारंटी। ये इसमें इसका नाम है महात्मा गांधी, है ना, राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना, मनरेगा जो हमारा है, तो वही चीज़ हुआ। तो सौ दिन का काम का जो ये देता है ना, या ये प्रवासी मजदूरों के लिए अभी वर्तमान में कोरोना के समय में मोदी ने जो लाया है कि गांव में जो लोग पहुंच गए हैं और अपने आप को तनहा और बेरोज़गार महसूस कर रहे हैं, कोई काम दिखाई नहीं दे रहा है, तो उसी एरिया में उनको ना काम दिया जाएगा। तो ये काम की गारंटी वाले कार्यक्रम वहाँ पर प्रोवाइड किए गए। इसके बाद में दे रहा है तुम्हारा कि 45 में, यहाँ देख लो, 1845 में ये सिलेसिया बुनकर जो थे ठेकेदार, चूँकि ज़्यादाती होती थी ना, अब, अब बुनकरों को तुम रॉ मटेरियल्स दे करके उससे ज़बरदस्ती काम लेना, ठीक है ना, तो ये गलत बात था हमारा। तो इसका भी एक हमारा रिवॉल्ट हुआ और उसका एक केस स्टडी भी इसमें दिया हुआ है कि in this villages with 1800 है ना inhabitants, cotton weaving is the most wide spread occupation. ये इसको ब्रीफिंग कर देता हूँ मैं, देख लेना तुम लोग कि ठेकेदारों के खिलाफ विद्रोह किया गया था और एक केस स्टडी में बता रहा था कि सूती के कपड़ा बनाने वाले बड़े स्तर पर ये काम कर रहे थे और श्रमिकों की हालत काफ़ी अच्छी नहीं थी, काम के लिए लोग ज़्यादा थे और काम कम था। तो ये देखो ये एक बहुत बड़ी सच्चाई है अर्थव्यवस्था का असंतुलन में, और एक खास वर्ग को लाभ इसमें मिलता है। अब बेरोज़गारी की जब सीमा बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी और रोज़गार हमारे कम हो जाएंगे तो तुम देखो ना, अपने शहर पटना में भी तुम देख सकते हो किस तरीके की स्थितियाँ तुम्हारी कॉमन है। कोई दस हज़ार रुपये पर काम कर रहा है, कोई आठ हज़ार रुपया पर ही काम करने के लिए तैयार है, आठ वाला छोड़ा तो कोई पाँच पर भी करने के लिए तैयार है। तो ऐसी स्थिति में होता क्या है कि जो जन सामान्य जो वर्कर है ना, उनका वेलफेयर नहीं हो पाता है। ना वो अपने आप को ना फूड सिक्योर कर पाते हैं, ना अपने बच्चे को एजुकेशन सिक्योर कर पाते हैं, ना अपना हेल्थ सिक्योर कर पाते हैं। और एक वर्ग ऐसा उसमें बन जाता है जो अभिजात वर्ग, एलिट सोसाइटी हम लोग कहते हैं। क्योंकि याद करो वो ये कार्ल मार्क्स की घटना, कार्ल मार्क्स ने बताया था कि पूंजी जो होता है गरीबों के खून पसीने का संग्रहण होता है। एक जगह आप इकट्ठा करते हैं जो पूंजी, ये गरीबों के खून पसीने की कमाई है। तो यहाँ होता क्या है कि मैक्सिमम लोगों की हकमारी कर दी जाती है, यानी कि जो श्रमिक वर्ग है, जो मेहनत का मजदूर है, उसको जो एक्चुअल लाभ मिलना चाहिए था वो लाभ नहीं मिलता है। और एक वर्ग बहुत ज़्यादा कैपिटलिस्टिक यानी कि पूंजीवादी तौर पर ना सशक्त और मजबूत हो जाता है। नतीजा ये होता है कि ऐसे सशक्त और मजबूत लोग जब स्वेच्छाचारी या निरंकुश और तानाशाहिता पर उतर जाते हैं तो उस समाज के लिए हमारे सरदर्द बन जाते हैं, ठीक है ना। तो ऐसी ही व्यवस्था थी जिसके खिलाफ में मतलब वहाँ के कामगारों ने विरोध इसका किया। आ, ये उसके रिवॉल्ट की एक घटना उसी उसी रिवॉल्ट के बारे में बता रहा है। चार जून के सुबह की घटना, ये चार बजे दोपहर के दो बजे की घटना है। भीड़ बाहर निकली और दो कतारों में आगे बढ़ते हुए बुनकरों की कोठी, ये ठेकेदारों की कोठियों पर पहुंच गई। ये मजदूरी का एक जो रियल वेजेस हमारा होता है, देखो इसमें दे रहा है कि they were treated with the ये कॉन्ट्रैक्टर डिमांडिंग हायर वेजेस। स्वाभाविक है कि अगर एक जगह चालीस लोग काम कर रहे हैं, उस चालीस लोग के काम करने से अगर वहाँ पर तुम्हारा महीना में तीस लाख का ट्रांजेक्शन हो रहा है तो उसके हिसाब से डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए ना, या कम से कम मिनिमम जब तुम इतना सिक्योर कर रहे हो तो उसमें जो स्किलफुल लेबर और अनस्किल लेबर दोनों में अंतर होता है हमारा। जो ट्रेंड लेबर होते हैं, जो स्किलफुल लेबर होते हैं, उनका वेतन नॉन स्किल से ज़्यादा होना चाहिए, है ना। तो ऐसे ही वो डिमांड हमारा करने लगे और ज़्यादा मजदूरी का मांग कर रहे थे, उनके साथ कभी घृणा का व्यवहार किया गया तो उनको कभी धमकी। अब देखो एक बहुत बड़ी सच्चाई है हमारी समाज की, जब आर्थिक रूप से असमानताएं हमारी बढ़ जाती है, जब एक संपन्न वर्ग पैदा हो जाता है और एक विपन्न यानी कि एक पुअर और एक हमारा रिच क्लास से पैदा हो जाता है, तो ये जो संपन्न वर्ग है ना, ये आर्थिक मजबूरियों का फ़ायदा उठा करके जो आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग हमारा होता है, जो गरीब व्यक्ति होता है, उसके साथ में प्रायः देखोगे ना, एक सोशल एक्सक्लूजन का टर्म तुम लोगों ने पढ़ा होगा, सामाजिक अपवर्जन का सिद्धांत, ये इकोनॉमिक्स में नाइन में ही तुम लोगों ने पढ़ा होगा कि कैसे उस कम पैसा अर्न करने वाला व्यक्ति खुद भी समाज में अपने आप को अच्छा कंफर्ट नहीं महसूस करता और जो ऐसे एलिट सोसाइटी होती है उसके साथ में घृणा का व्यवहार करती है, ठीक है। तो आज अब घृणा का व्यवहार तो कॉमनली करती है, जब उसके ऊपर में अटैक उन्होंने किया तो, तो घृणा स्वाभाविक था। इसके बाद में उनको थ्रेटेन किया गया, है ना, धमकियाँ दी गई। इसके बाद यह भीड़ जो होती है ज़बरदस्ती उसके घरों में घूम घुस जाती है और उसके सारे मतलब जो सुख संपदा का जो प्रतीक था हमारा, देखो इसमें सब चीज़ दिए हुए हैं, सारी चीज़ों का ना उसने तहस नहस कर दिया, ठीक है ना। महंगे फर्नीचर को तोड़ दिया, खिड़कियों को तोड़ दिया, उसके जो हमारे स्टोर रूम था उसको भी डिस्ट्रॉय कर दिया। नतीजा ये हुआ कि ठेकेदार अपने परिवारों के साथ में गांव की तरफ उन्हें भागना पड़ा, लेकिन गांव में भी लोग उससे खार खाए हुए थे और गांव के लोगों ने भी ना उस उन लोगों को ना शरण देने से मना कर दिया, ठीक है ना। और इसमें दे रहा है चौबीस घंटे के बाद सेना को बुलाकर उसकी मदद से लौटा और उसके बाद जो टकराव हुआ उसे ग्यारह बुनकरों को, वो स्वाभाविक है, इसमें दोनों तरफ से नुकसान हमारे होते हैं। उसमें इलेवन वेवर्स भी हमारे मार दिए गए। ये खून खराबा कभी भी सही नहीं, मैं तो हर बार बोलता ही हूँ। तो देखो नेक्स्ट कर रहा है revolution of the liver liberals, है ना, उदारवादियों का हमारी क्रांति का जो संदर्भ इसमें दिए हुए हैं, ये 1848 की घटना है। आ, इसमें मैं पहला पैराग्राफ ब्रीफ कर रहा हूँ, तुम इसको अगर पढ़े होगे ढंग से तो इसको समझो जो मैं स्पीच में दे रहा हूँ, जो लेक्चर में मैं तुमको दे रहा हूँ। यूरोपियन देशों में गरीबी का, बेरोजगारी का और भुखमरी का, यहाँ देखिए poor, unemployment and the starving peasants and workers in many European countries in the year 1848 the revolutions, है ना, led by the educated middle class was under way. दे रहा है कि गरीबी भूखमरी से ग्रस्त जो किसान थे विद्रोह कर रहे थे और उसके जो इक्विवेलेंट में पढ़े लिखे जो हमारा मिडिल क्लास था वो लोग भी, उनकी भी एक अलग क्रांति हमारी हो रही थी। ये फरवरी की घटना है, इसमें देखो तुम्हारे दिए हुए फरवरी फोर्टी एट की घटना है। राजा को गद्दी छोड़ना पड़ा और गणतंत्र की घोषणा की गई। सभी मतलब जो मेल थे हमारे ना, उनको यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी ये प्रोवाइड किया गया, सार्वजनिक सार्वभौमिक मताधिकार, है ना, यूनिवर्सल मेल सफरेज, महिलाएं इसमें अलग थी, है ना, दिया गया, आधारित था जो रिपब्लिकन स्टेट के एस्टेब्लिशमेंट हमारी हुई थी। और यूरोप के अन्य भागों में जहाँ भी स्वतंत्र राष्ट्र अस्तित्व में नहीं आए थे, जैसे उसमें नाम है तुम्हारा जर्मनी का, सच है, यहाँ देखो जर्मनी है, इटली है, पोलैंड है, ऑस्ट्रो हंगरियन है, ये सब जो हमारे साम्राज्य डायनेस्टी थे जो अभी तक स्वतंत्र राष्ट्र अपने आप को नहीं कह पाते थे, वहाँ उग्रवादी मध्यम वर्गीय स्त्री पुरुषों ने संविधान की मांग की, ठीक है ना, और राष्ट्रीयकीकरण का मांग किया, मतलब नेशनल इंटीग्रेशन का, हमारा यूनिफिकेशन का, देखो यहाँ पर मांग उठाया गया, ठीक है। और यह राष्ट्र राज्य संविधान जो थी फ्रांस की स्वतंत्रता और संगठन बनाने की आज़ादी जैसे संसदीय सिद्धांतों पर आधारित था। याद कीजिए ये सत्रह सौ इक्यानवे वाला संविधान कॉन्स्टिट्यूशन तुम्हारे नाइन क्लास के बुक में डिटेल्स में तुम्हारा दिए हुए है, ठीक है ना। उसी तरीके के नए संवैधानिक व्यवस्था और नए संगठन और नई जो पार्लियामेंट्री जो हमारी कंसेप्ट था, है ना, देखो यहाँ पर parliamentary principles, a constitution, freedom of press and freedom of association, संघ बनाने की आज़ादी, मीडिया की स्वतंत्रता और कॉन्स्टिट्यूशन मतलब संविधान, संविधान का मतलब संवैधानिक व्यवस्था को बहाल करना। संविधान का मतलब बार बार मैं बताता हूँ, सम, सम मतलब समान होता है, बराबर, और विधान मतलब हमारा होता है आ, कानून, समान कानून का हमारा होना, ठीक है ना। उसमें देते हो ना कि इक्वल बिफोर द लॉ, कानून के समक्ष सभी समान है, जाति धर्म संप्रदाय वगैरह कुछ नहीं। तो इसमें दे रहा है नेक्स्ट पैराग्राफ में तुम देखोगे कि जर्मन जो इलाके थे रीजन्स में हमारे राजनीतिक संगठनों में एक फ्रैंकफर्ट शहर का नाम जिसमें आता है, जर्मन नेशनल असेंबली के पक्ष में मतदान करने का फैसला ये लोग लेते हैं, जिसमें 18 मई, यहाँ पर ये अंडरलाइन कर देता हूँ मैं, हाँ 18 मई 1848 को आठ सौ इकतीस इलेक्टेड जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव थे एक फ्रैंकफर्ट संसद में पहुँचते हैं, स्थान ग्रहण करते हैं और यह संसद सेंट पॉल चर्च में आयोजित हुई थी, ठीक है ना, जहां जर्मन के राष्ट्र के लिए संविधान का प्रारूप किया, जर्मन को एक राष्ट्र मानने के लिए हमारा the drafted the constitution for a German nation to be headed by a monarchy subject to the parliament. ये राजशाही से नियुक्ति मतलब मुक्ति पा करके एक संवैधानिक और संसदीय व्यवस्था बहाल करने की बात हमारी आ, की गई है। तो और इसमें दे रहा था कि राष्ट्र की अध्यक्षता को एक ऐसे राजा को सौंपी गई थी जो एक संसद के अधीन अंडर में काम करना था, और इन प्रतिनिधियों में के राजा थे हमारे फ्रेडरिक विलियम चतुर्थ। यहाँ देखिए, हाँ ये फ्रेडरिक, एक मिनट, फ्रेडरिक विलियम चतुर्थ है ना, ये जो था हमारा प्रसा का राजा था, को ताज पहनाने की पेशकश की गई, उसने अस्वीकार कर राजाओं का साथ दिया और निर्वाची सभा का विरोधी थे। ये लोग तो राजशाही थे तो इनका स्वाभाविक था कि विरोध होना था, ठीक है। जहाँ कुलीन वर्ग और सेना का विरोध बढ़ गया, वहीं संसद के सामाजिक आधार कमज़ोर हो गया और संसद में मध्यम वर्गों का प्रभाव अधिक था, मिडिल क्लास जो थे, क्योंकि मिडिल क्लास का तो मैंने बार बार बोला ही है कि इसकी संख्या ज़्यादा होती है। तो इसमें देखो दी the middle, the parliament was dominated by the middle class who resisted the demands of the workers and आर्टिसियंस मांगों का विरोध किया गया, जिसने वे समर्थन खो बैठे और अंत में सैनिकों को बुलाया गया और असेंबली को भंग करने पर मजबूर हमारी कर दी गई। इस तरीके से नेक्स्ट तुम्हारा दे रहा है कि उदारवादी आंदोलन के अंदर महिलाओं के राजनीतिक अधिकार प्रदान करने का मुद्दा जो था एक बहुत ज़्यादा डिस्प्यूटेड मैटर हमारा बन चुका था। और हालांकि आंदोलन में बरसों से बड़ी संख्या में महिलाओं ने सक्रिय रूप से भाग लिया था और महिलाओं ने अपने राजनीतिक संगठन स्थापित भी किए थे, अखबार भी शुरू किए थे, राजनीतिक जो हमारी पॉलिटिकल मीटिंग्स हमारी होती थी, political associations, founded newspapers and taken part in political meetings and demonstration, प्रदर्शन में भी ये लोग भाग लेती थी। इसके बावजूद उन्हें असेंबली के चुनाव में के दौरान आ, मत का अधिकार हमारा प्रदान हमारा नहीं किया गया था, इससे उसको ना वंचित रखा गया था। तो इस तरीके से सेंट पॉल चर्च जो था हमारा फ्रैंकफर्ट संसद का सभा आयोजित की गई और महिलाओं को केवल प्रेक्षकों के हैसियत से दर्शक देना, ये तो गलत था। ये तुम्हारा देख लेना, इसमें पेज नंबर 18 में तुम्हारा दिए हुए है उस दर्शक दीर्घा में कैसे महिलाएं बैठ करके देख रही थी। तो ये तो डबल स्टैंडर्ड सिटीजनशिप की बात हमारे होने लगी ना, ये हमारा नहीं होना चाहिए था। और दे रहा था कि जो इसमें रूढ़िवादी जो लोग थे, कंजर्वेटिव आइडिया के जो लोग थे, उदारवादी आंदोलन को दबा पाने में कामयाब हुए और किंतु ये पुरानी व्यवस्था को बहाल नहीं कर पाए। अब एक व्यवस्था थी तो उदारवादियों को तो किसी तरीके से इन्होंने दबा दिया, लेकिन जो 1815 के बाद में जो ये आ, हमारे कंजर्वेटिव आइडिया को जो बहाल करने की बात हुई थी वो यहाँ पर नहीं हो पाया। और राजाओं को यह समझ में आना शुरू हो गया था कि उदारवादी राष्ट्रवादी क्रांतिकारियों को रियायतें देकर ही क्रांति का दमन चक्र को समाप्त किया जा सकता है, यानी कि मतलब लिबरल के मांगों को स्वीकार करने में ही भलाई है। और 1848 के बाद दे रहा है कि यूरोप में निरंकुश राजशाहियों का परिवर्तन आरंभ हो गया और जो वेस्ट यूरोप हमारा था में जो पहले हो चुका था 1815 के आसपास में, इस प्रकार जो हमारा हैम्सबर्ग जो डायनेस्टी था, अधिकार वाले क्षेत्र जिसमें रूस के जो भूदा भूदासत्व, बंधुआ मजदूरी, ये सब प्रथा जो थी हमारी, उसको समाप्त कर दिया गया। और हैम्सबर्ग शासकों शासकों ने हंगरी के लोगों से भी ज़्यादा स्वतंत्रता प्रदान की गई। हालांकि इसमें निरंकुश भी लोग थे, प्रभुत्व का रास्ता भी हमारा साफ हो गया था। तो इसमें एक तुम्हारा एक केस स्टडी ग्रुप सी में है, स्वतंत्रता और समानता को लेकर के महिलाओं के लिए क्या हमारे मायने थे, इसका जिक्र हमारा किया गया है। दो विरोधाभासी बातें इसमें दी गई दी गई है, जिसमें तुम लोग देख सकते हो कि ये तुम्हारा उग्रवादी जो हमारे पॉलिटिशियन थे कार्ल वेकर ने फ्रैंकफर्ट शासन में एक निर्वाचित सदस्य जिन्होंने अपना विचार व्यक्त किया था, जिसमें एक तरफ महिलाओं के अनफेवर की बातें की गई थी तो दूसरी तरफ हमारा आ, उसकी फेवर की बातें की गई। इसमें देखो दिए हुए कि nature has created men and women to carry out different function. इनका ऐसा मानना था कि महिलाओं और पुरुषों को अलग अलग कार्यों के लिए निर्मित किया गया है और पुरुष जो ज़्यादा ताकतवर हैं, दे रहा है man the stronger the bolder and the free to the free of the two. इसमें इनका कहना है कि जो दोनों में से ज़्यादा निर्भीक और मुक्त हैं उन्हें परिवार की रखवाली करने का और भरण पोषण का दायित्व दिया जाना चाहिए और कानून का, प्रोडक्शंस का, प्रोटेक्शंस का सार्वजनिक कार्य करने के लिए बनाया गया है, जबकि महिलाओं को ये कमज़ोर मानते हैं। आ, इसमें देखो आम, हाँ, हर स्पेयर, ठीक है ना, is the home the care of children. ये प्रायः ऐसा उनका मानना था कि महिलाएं जो होती है निर्भीक होती है, निर्भर होती है, डिपेंडेंट होती है, वीक होती है और कमज़ोर होती है। इसमें देखो दिया women the weaker, dependent and the timid. वो टिमिड का मतलब तुम्हारा डरपोक जिसको हम लोग कहते हैं, निडर। तो ये सब महिलाओं के प्रति मानसिकता, ये, ये घटना <laughs> उन्नीसवीं सदी की है। अब क्या कहा जाए ऐसे मानसिकता वाले लोगों का, है ना। बट इनका ऐसा मानना था, जो ये इनका मानना था कि महिलाओं को पुरुषों की प्रोटेक्शन की आवश्यकता है और उनको उनका कार्य हमारा हो गया बच्चों की देखभाल करना और परिवार का हमारा भरण पोषण करना। तो इसमें दे रहा है कि तो पूरा का पूरा हमारा जेंडर डिस्क्रिमिनेशन हो गया ना हमारा, बराबरी केवल परिवार के मेल मिलाप और गरिमा को ध्यान में रख करके रखा गया, लेकिन जो एक बहुत बड़ी खतरनाक कंडीशन थी ये सोसाइटी में एक कहीं ना कहीं एक अनबैलेंस क्रिएट करने वाली कंडीशन थी। तो एक उसमें नाम आता है तुम्हारा लुइस ऑटो पीट्स का, एक राजनीतिक जो हमारे पॉलिटिकल वर्कर्स थे। इन्होंने महिलाओं के पत्रिका तथा उसके नारीवादी राजनीतिक संगठनों की स्थापना की, एक फेमिनिस्ट मूवमेंट का, फेमिनिस्ट पॉलिटिकल एसोसिएशन उन्होंने स्टेबल किया। और दे रहा है कि इक्कीस अप्रैल को 1849 को आ, किसी एक पेपर में इन्होंने अपना एक एडिटोरियल लिखा जिसमें पुरुषों की स्वतंत्रता के लिए जीने मरने के विचारों से ओतप्रोत बताया इन्होंने कि हम पूछते हैं कि कितने पुरुष जो स्वतंत्रता के लिए जीने मरने के विचारों से ओतप्रोत हैं। उन्होंने पुरुषवादी मानसिकता पर ही सवाल पैदा कर दिया। Let's ask how many men, है ना, आ, ये pledge to the through the living of the dying by the sake of the liberty. स्वतंत्रता के लिए कितने लोग मरने मिटने के लिए तैयार हमारे हैं।
फिर इसके बाद में तुम्हारा है दे रहा है कि इंसानों की आज़ादी के लिए तैयार होंगे, और उनसे उन्होंने ये भी प्रश्न पूछा है कि बड़ी आसानी से जवाब देंगे कि हाँ, लेकिन दे रहा है कि केवल आधी मानव जाति को फ़ायदे के लिए ही है ये सब व्यवस्था, मगर स्वतंत्रता तो अविभाज्य है, ये पुरुषों और महिलाओं दोनों को समान रूप से हमारा मंजूर होना चाहिए। और दे रहा है कि स्वतंत्रता पुरुषों की स्वतंत्रता से घिरे रहना मंजूर नहीं होना चाहिए, ये महिलाओं के लिए भी हमारा मुखर होकर के इन्होंने बात किया कि ये किसी की गिरवी नहीं है, है ना, कि किसी के पॉकेट का चीज़ है स्वतंत्रता। स्वतंत्रता सबके लिए हमारा समान है। और इसमें देखो दे रहा है कि इट इज़ इंडीड, है ना, रेडिकुलस एंड द अनरीजनेबल. महिलाओं को राजनीतिक अधिकारों से वंचित रखना उन्होंने बताया कि काफ़ी मतलब मीनिंगलेस है। Women political rights even through the enjoy the right of the property which they make us of. दे रहा है कि जबकि संपत्ति का अधिकार है, इसका इस्तेमाल वो करती थी, करती हैं, करना चाहिए, और जिम्मेदारियाँ भी उठाना चाहिए उन्हें, और वे लाभ नहीं मिलते जिनको पुरुषों के मिलते हैं। ये अन्याय नहीं होना चाहिए महिलाओं के साथ में। क्या यह लज्जा की बात नहीं है कि मतलब एक जो मूर्ख व्यक्ति, जो कैटल हर्डर है ना, जो इन्होंने विचार व्यक्त किया कि ये कितना बड़ा अन्याय है महिलाओं को डबल स्टैंडर्ड सिटीजनशिप के बारे में सोचना, कि एक मूर्ख मवेशी जो पोसने वाला, कैटल मतलब मवेशी ही हमारा होता है, मवेशी पालक जो हमारा होता है, उसको मत देने का अधिकार सिर्फ इसलिए क्योंकि वह पुरुष है, जबकि अत्यंत काबिल महिलाएं जो पढ़ी लिखी हमारी होती है और बड़ी संपत्ति की मालकिन है, तो उसको हक से वंचित रखा जाता है, ठीक है ना। यद्यपि राज्य के रख रखाव में इतना ज़्यादा योगदान देती हैं। अब पढ़ी लिखी महिला जो होती है, इंटेलेक्चुअल हमारी होती है, या संपन्न महिला जो होती है, वो तो हमारे समाज के जो जो लेबर लेबरर हैं, या तुम्हारे कैटल जो हर्डर हैं, या मतलब तुम सोचो कि ऐसे भी पुरुषवादी मानसिकता के हैं जो आ, मतलब किसी काम के नहीं हैं, जिसको मतलब अनेबल कहेंगे, उनसे तो फार बेटर है। तो ये महिला के नाम पर भेद पैदा करना, ये कोई अच्छी बात हमारी नहीं होती है। तो इसी बुक में तुम्हारा एक टर्म फेमिनिस्ट का दिया हुआ है। फेमिनिस्ट का मतलब नारीवादी आइडियोलॉजी का हमारी बात की जाती है इसमें। तो इस पूरे सेक्शन में ये बात कंप्लीट था, और यही पटकथा ने जो लिखा तुम्हारा जर्मनी और इटली का हमारा फॉर्मेशन, यानी कि तुम्हारा सब सेक्शन जो फोर है, एक मिनट, पेज नंबर पेज नंबर नाइनटीन में the making of Germany and Italy, Germany और इटली के एकीकरण की कहानी हमारी यहाँ से प्रारंभ होती है। तो वो हम लोग नेक्स्ट फेज में पढ़ेंगे, मतलब जो अगला सेगमेंट हमारा वीडियो लेक्चर का जो होगा उसमें हम unification of Germany and Italy के बारे में पढ़ेंगे। जर्मनी के एकीकरण एक फेज़ का है, ये तुम्हारा ऑटो बिस्मार्क का, लेकिन इटली में हमारे चार लोग सीरीज़ में थे, जिसमें बड़ा योगदान हमारा मेजनी का था, ठीक है ना। मेजनी था, काबूर था, गैरीबोल्डी था और इमैनुअल कांट था। तो उसके रेफरेंस से हम इटली के चार फ़ेज़ में एकीकरण यूनिफिकेशन को देखेंगे। और एक तुम्हारी ब्रिटेन का भी हमारा कहानी थोड़ा बहुत उसमें ब्रीफिंग किया है। तो बोर्ड के क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो सेक्शन फोर हमारा होगा ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चूँकि इसमें या तो जर्मनी का एकीकरण या तुम्हारा इटली का एकीकरण या ब्रिटेन की जो कहानी है उससे रिलेटेड क्वेश्चन तुमको तीन और पाँच नंबर में एकदम पक्का आता है। तो ये सेक्शन भी हमारा इंपॉर्टेंट था, ऐसा नहीं है, लेकिन अगला सेक्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उस वीडियो में हम लोग काफ़ी अच्छे से भी उसको अच्छे से करने का हम प्रयास करेंगे। तो इस वीडियो में तुम लोगों के लिए है ना, हाँ, बस इतना ही। I think ये भी अट्ठाईस मिनट का वीडियो तुम्हारा हो गया है। तो आप इस वीडियो लेक्चर को देखें, समझें, और यदि कहीं कोई प्रॉब्लम आती है तो मैं ऑनलाइन उपलब्ध रहूँगा, आप हमसे बात कर सकते हैं। ठीक है ना बाबू? चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लासेज में। ओके।